नमस्कार आप देख रहे हैं स्ट्रीट बस नियूस और मैं हूँ आपके साथ प्रतिमाचा कटिहार में जलते हुए अंगार में नंगे प्यार्चल कर लोगों ने मनाया जहील पूजा शमेली प्रखन के राजवेंद्र पार्क में आयोजित इस तीन दिवसी जहील पूजा के आयोजन में जलते अंगार पर चलने को लेकर मानित आए हैं कि ऐसा करने से लोगों की मन्नत पूरी होती है इसी को लेकर अर्दासिया लोग यानि भगवान के प्रती अटूट प्रेम रखने वारे लोग इस तरह सी नंगे पैर अंगार पर चलते हैं या देखने में बेहर डराबना लगता है लेकिन आस्था के नाब पर कटिहार में इस तीन दिवसी आयोजन खास कर समापन की मौकी पर आस्था के इस खेल को देखने के लिए भारी भीर्ट देखने को मिली बांच पंदूर होना, बिमारी से निरोग होना, नौकरी और रोजगार बृद्धी होने जैसे कई मुद्धों को मनुकामना पूरा होने की उमीद में आग के अंगार पर चल कर लोग इस पूजा का हिस्सा बनते हैं यह एक परकार का जील पूजा है और इस जील पूजा में जैसे आग जला के उस आग में जो है अर्दसिया लोग या भगवान की परतिजिन को प्रेम है वह जो है इस पे बूलते हैं और अपना मनुकामना पूरा के एकदम नगा पाओ जलते हैं? इसलिए भूर नहीं जलता हूँ, करपल है अग में क मन हो पूरा हो शें नोकर्य के लिए या या कौई काम के लिए ने के लिए उनका मन का कामना पूरा होता हूँ यह कहां पर हो रहा है कि यह राज़ेंद पार्क डुमडिया तीन दिन से एक आर्जक्रम सुरू है आज इसका समापन है आज पूजा का यही मन कमना पुर्ण होता है जो बेक्ति को बाल बच्छा नहीं होता है इसके उपलद में बाक देता है भगवान भगत के दुआरा उसको पुर्ण हो जाता है इसी कमना से आयोजन रखा गया है अनहरा को यांख नहीं होता है उसको भगवान आँख भी देता है पुजा अजुद्या में राजा दसरत ने किया था जेकि खीर से राम लचमन भरत सत्रुगन चारो भाई के जन्म हुआ था बोले से अब राम चंद्रे की जै ये आग पे नंगे पाउं चला जाता है क्या पाउं नहीं जलता है इसे में दैब का सकती है भगवान का सकती है मेरा उसमें कुछ नहीं है मेरा मुझ में कुछ नहीं जो कुछ है प्रभूतोर तेरा आपको सोपता क्या लागत है देश दुनिया की खबरों से अपडेट रहने के लिए देखते रहे है स्ट्रीट बस यदि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब करें धन्य बाद